हाय दोस्तों, Kerala Flavor चैनल पर सबका स्वागत है। कैसे आप सब? आज हम एक बहुत ही easy lunch menu देखेंगे। ये South Indian style lunch menu है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे जो गूसबेरी है आंवला, वो उसको ऐसे pickle बना रही हूँ। और उसके लिए मैंने यहाँ पे फ्रोज़न जो आंवला यूज़ किया है और उसमें ग्रीन चिली और नमक ज़्यादा ही डाल के ऐसे गर्म पानी ठंडा करके इस पर डालेंगे। मैंने आ, ये मैंगो का और पाइनएप्पल का सबका जो pickle वगैरह ऐसे टाइप का जो pickle है वो ऑलरेडी मैंने आपके साथ शेयर किया है, तो आप चेक कर सकते हैं, मैं लिंक देती हूँ। तो ये तो gooseberry का जो pickle रेडी हो गया है, बहुत सिंपल है। अब नेक्स्ट रेसिपी जो पालक का sambar बना रही हूँ, तो उसके लिए तुअर दाल को कुकर में कुक करेंगे। अच्छे से धोने के बाद ऐसे तीन विसिल के लिए रखेंगे हम। ये पालक का sambar बनाने के लिए मैंने यहाँ पे फ्रोज़न पालक यूज़ किया है। आप जो फ्रेश वाला कोई सा भी spinach यूज़ कर सकते हैं। अब दाल कुक हो गया है, इसमें पालक डालेंगे हम। फिर हींग डालेंगे वन बाई फोर टीस्पून और हल्दी पाउडर भी डालेंगे वन बाई फोर टीस्पून। फिर हरी मिर्च डालेंगे और नमक भी डालेंगे टेस्ट के हिसाब से। अब अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा पानी एक्स्ट्रा डाल रही हूँ। दाल में अगर पानी है तो ऐसे डालने की ज़रूरत नहीं है।
उस टाइम में बीटरूट को कट करेंगे हम। ये साइड डिश के लिए है। मैंने यहाँ पे ऐसे लंबे काट रही हूँ, आप छोटे छोटे पीसेस में भी कट कर सकते हैं। अब हम एक कढ़ाई में तेल डाल के उसमें मस्टर्ड सीड्स और जीरा डालेंगे, फिर लहसुन और प्याज डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे हम।
फिर इसमें हल्दी और मिर्ची पाउडर डालेंगे और टमाटर भी डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। टमाटर वगैरह सॉफ्ट होने के बाद हम इसमें इमली का जो पानी है वो डालेंगे। ये अच्छे से बॉईल होने के बाद पालक और दाल को इस पर डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक वगैरह आप चेक करके डाल दीजिए। अब इतना ही ये वो रेडी हो गया है। अब हम जो साइड डिश के लिए वो बीटरूट है वो बनाएंगे, मेळुकुवरटी बोलते हैं। उसके लिए तेल डाला है और मस्टर्ड सीड्स, कड़ी पत्ते और अनियंस डाल के अच्छे से सौटे करेंगे हम। अब इसमें हल्दी डालेंगे और मिर्ची पाउडर डालेंगे और ऐसे मिक्स करेंगे। उसके बाद जो बीटरूट को कट करके रखा है वो सब इस पर डालेंगे। ये बहुत ईजी वाला जो stir fry है और इसमें नमक टेस्ट के हिसाब से डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और ढक के रख के हम इसको कुक करेंगे।
बस इतना ही, ये बहुत ईज़िली बन गया है ये लंच। और मैंने यहाँ पे मटर राइस यूज़ किया है, आप कोई सा भी राइस यूज़ करके ये जो लंच खा सकते हैं। और ये राइस में पालक का sambar जो ऐसे डाल के खाना बहुत टेस्टी है। मैंने यहाँ पे एक पापड़ भी फ्राई किया है। अब ये लंच आप सब लोग ट्राई करके देख लीजिए, बहुत हेल्थी है और इसलिए बना सकते हैं। तो ट्राई करने के बाद आपके फीडबैक्स कमेंट करना ना भूलें और ये वीडियो पसंद आ गया तो लाइक भी कर लीजिएगा। अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Till then bye bye, thank you so much for watching.